दूर्ग शहर में हो रही अगोशित बिजली का टोसी से शहर की जंता खासी परिशान हैं। इसी समस्या को लेकर सोमवार को विधायक अरुणवोरा एक दल के साथ बिजली विभाग के एक्जेक्यूटिव इंजिनियर से मिले और अपनी समस्या से आउगत कराया। पारशाद हमीत खोकर ने बिजली विभाग को आड़े हाथु लिया और कहा की इस अगोशित पटोती को बीजेपी के लोग राज्य सरकार की नाकामी बनाने पर अड़े हैं। मीडिया से बात करते हुए उन्होंने अपनी बात कुछ इस तरह से रखी है। कांग्रेस पार्टी की सरकार बनने के बाद हमारे मुख्यमंत्री श्री भुपेज भगेल जी ने इस पश्ट कहा था कि बिजली की समस्या हमारे प्रदेश में नहीं रहेगी। मुख्यमंत्री जी ने कहा था बिजली भी हाव तो हाव भी हो रहा है लेकिन जो लगातार बिजली लाइट गोल हो रही है तो उससे पूरे शेहर वासी हलाकान है और इस बात की शिकायत हमने मुख्यमंत्री से भी किया है बिजली कटोती कहीं नहीं होनी चाहिए। आज हम यहाँ पर हमारे जो विजल्यूत विभाग के अधिकारी हैं उनसे मिलने आया है। हमने उनसे इस बात को कहा है कि शेहर के अनेक हिस्तों मे कभी भी किसी भी वक्त लाइट चली जाती है। जो और गर्मी का समय आप जानते हैं कि 46 दिग्री चल रहा है सा परिशान हो रहा है चार दीन हो चार रहा तो लाइट का चले जाना यह बहुत ही दुर्भागी जनक है हमने अभी अधिकारी महुदेश चर्चा की उन्होंने कहा है कि हम इसकी जांच करा लेते हैं और पूर दे आज चर्चा का विसाय बन गया है कि कांग्रेस के सरकार को बदनाम करने का विसाय तो नहीं है इसको हम लोगों ने इनके पास आया है कि आप लोगों को निर्देश तो नहीं आया कि शहरवास्यों को परसान करें आप लोगों ने बुला है कि ऐसी कोई भी बात नहीं है तो हमारे सहर में किसी भी तरह के बिजली के कोई परसानी नहीं चीए मैं सब्सक्राइब दिन खड़ा हो रात खड़ा हूं विल्कुर तयार हो मगड़कर इस प्रक्राइब कि पूरी लिचंग अगर अगर अगर